शरणागति पुष्ट कैसे होती है? मित्रों, शरणागति भगवान के प्रति पूरा समर्पण है। शरणागति के बिना भक्ति बेकार है। वन टाइप भक्ति का बैकबोन है शरणागति। हर साधक को भगवान के शरण में अवश्य जाना चाहिए। कुछ साधक शरणागति ले चुके हैं पर उन्हें ये नहीं पता चलता कि शरणागति पुष्ट कैसे होती है। साधक लोग संपूर्ण शरणागत बनना चाहते हैं। आज इसी टॉपिक पर बात करेंगे। मित्रों, संपूर्ण शरणागति पुष्ट होना कोई खेल नहीं है। इसके लिए भक्ति के बहुत ऊंचाइयों तक जाना पड़ता है। शरणागति का प्रारंभ किसी भय से या अहंकार टूटने की वजह से होता है। प्रारंभ तो हो गया पर संपूर्ण शरणागति होने में कितने ही साल लग जाते हैं। जो प्रामाणिक साधक हैं उनकी संपूर्ण शरणागति 40 साल में हो जाती है, पर जो भक्ति ठीक से नहीं करता उसके लिए कई जन्म लग जाते हैं। इसलिए हर किसी को सिंसियरली भक्ति करनी चाहिए। शरणागति के मेन अड़चन अहंकार और विकार हैं। भक्ति के प्रारंभ में अहंकार और विकार बड़ी मात्रा में होते हैं, इसलिए आरंभ में कोई भी एकदम से शरणागति नहीं मांगता। स्टार्टिंग में सभी अहंकारी ही होते हैं। भक्ति करते हुए जब साधक अनर्थ निवृत्ति के लेवल पे आता है तब अपमान, निंदा, जलन, अकेलापन आदि को बहुत सहना पड़ता है। इन अपमान, निंदा, जलन से हमारे विकार और अहंकार बड़ी मात्रा में नष्ट होते हैं। अब क्योंकि अहंकार थोड़ा कम हो गया है, इस कारण साधक अधीर होकर भगवान के पास जाता है और शरणागति मांगता है। तब से उसकी शरणागति की यात्रा आरंभ होती है। जैसे ही शरणागति आरंभ होती है तभी से भगवान श्री कृष्ण उस साधक के सारथी बन जाते हैं। शरणागति के आरंभ के बाद जिस लेवल पे अहंकार कम होता है उसी लेवल पे शरणागति बढ़ती जाती है। अगर आपका अहंकार 2% कम हुआ तो उतना ही परसेंट आपकी शरणागति बढ़ेगी। ऐसी यात्रा चलती रहती है। अब इस समय जो साधकों के जीवन में दुख आते हैं वो हमारे अहंकार को जल्दी खत्म करने लगते हैं, यानी कि अहंकार के खत्म होने की स्पीड बढ़ जाती है और उसी के हिसाब से शरणागति की स्पीड भी बढ़ने लगती है। इस कारण भक्ति में जो दुख आते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इस कारण साधकों को दुख में विचलित नहीं होना चाहिए। ये वास्तव में कृष्ण कृपा होती है जो दुख का रूप लेकर आई हुई होती है। दुख शरणागति बढ़ाने में कंट्रीब्यूट करते हैं, इस कारण दुख के फायदे ही फायदे होते हैं। इस चौथे लेवल पे अनेक दुख झेलने के बाद साधक निष्ठा के लेवल पे पहुंच जाता है। निष्ठा के लेवल पे शरणागति 25% कंप्लीट हो चुकी होती है। निष्ठा पे आने के बाद साधक भगवान से एकनिष्ठ हो जाता है और भक्ति करने लगता है। कुछ साल बाद साधक भक्ति के रुचि के लेवल पे पहुंच जाता है। इस लेवल पे शरणागति 50% कंप्लीट हो चुकी होती है। इस लेवल में भक्त को भक्ति के कार्य करने में इंटरेस्ट आना शुरू हो जाता है। साधक को भगवान की सेवा करने की इच्छा होने लगती है। कुछ साल बाद साधक भक्ति के आसक्ति के लेवल पे पहुंच जाता है। इस लेवल पे शरणागति 75% कंप्लीट हो चुकी होती है। ये लेवल वास्तव में बहुत ही ऊंचा है, कोई विरला ही यहाँ पहुंच पाता है। कई साल तक इस लेवल पे भक्ति करने के बाद साधक भक्ति के भाव के लेवल पे पहुंच जाता है। यहाँ पे शरणागति 100% कंप्लीट हो जाती है, यानी कि साधक संपूर्ण शरणागत हो जाता है। संपूर्ण शरणागत होने से साधक निश्चिंत, निशोक, आनंदमय बन जाता है। इंग्लिश में ऐसे साधकों को जॉली डिवोटी कहा जाता है। ऐसे मित्रों, शरणागति क्रम क्रम से आगे बढ़ती है और भाव अवस्था में कंप्लीट हो जाती है। कुछ ऐसे साधक हैं, एग्जाम्पल के लिए यमुना माता जी और तमाल कृष्ण महाराज जी, इन्होंने सिर्फ 20 साल में इस लेवल को अचीव कर लिया था। आप भी इस लेवल को पा सकते हैं, पर शर्त ये है कि आप रोज प्रामाणिकता से नाम जप सत्संग किया करें, इसी से संपूर्ण शरणागति हो जाएगी। अगर आपके कोई डाउट हो तो मुझे पोस्ट टैब में कमेंट अवश्य करें। अगर आपको भक्ति में कुछ दिक्कतें आ रही हैं तो बेझिझक कहें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर अवश्य कर दें। तो आज के लिए बस इतना ही। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। दोस्तों, हम हमेशा सनातन धर्म के बारे में ऐसे ही गुप्त ज्ञान हमेशा लाते रहते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप क्या कर सकते हैं, आप इसे लाइक कीजिए, आप इसे शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने परिवार वालों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ जरूर शेयर कीजिए। और थर्ड बात क्या है कि आप सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि आपको ऐसे ही बेहतरीन कंटेंट हमेशा इस चैनल से हमेशा मिलती रहेंगी। इसलिए आप क्या कीजिए, जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो stay blessed, stay awesome and go self made.